हेलो एब्रीवन नॉन डिस्जंक्शन पॉट टू में हम देखेंगे कि अगर नॉन डिस्जंक्शन हो रहा है मियॉसर सेकंड पे तो उस वजह से क्या चेंज़ आती हैं कैसी सेल्स बनती हैं आपको याद होगा कि पॉट फर्स्ट में ही हमने सीखा है कि नॉन डिस्जंक्शन क्या है नॉन डिस्जंक्शन इस टाइफ का फेलियर है फेलियर अप अप पोजिट पोल्स जूरिंग मियॉसस अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हैं शायद यह समझ नहीं आएगा आप को पहले आफ वो देख सकते हैं तो non-disjunction में हम देख रहे थे कि क्रोमोजोम मुझ नहीं कर पा रहे हैं opposite false की तरफ जिस तरह वो normally करते हैं राइट बानली ची यह हमारे पास एक सिल है यह हमारे पास सिल इस सिल में हमारे पास दो क्रोमोजोम्स है यानि एक पियर आफ क्रोमोजोम्स हैं अब यह जो पियर आफ क्रोमोजोम्स हैं यह डबल हो रही हैं यानि इसमें सैंथिटिक फेज आ गया तो now each क्रोमोजोम is represented by two chromatids which are photocopies of each other इतना तो आफको पता है अब इस सेल का क्या हो रहा है meiosis first हम meiosis first बिलकुल नॉर्मल ही करेंगे इसका क्योंके हमें non-disjunction सीखना है इस टाइम meiosis second पे तो meiosis first जब इसका नॉर्मल होगा सिंपल सी बात है एक सेल में इसका एक क्रोमोजोम चला जाएगा और दूसरी सेल में दूसरा क्रोमोजोम चला जाएगा बिलकुल नॉर्मल है ये अगर non-disjunction होता जिस तरह हमने पिछले वीडियो में देखा तो ये दोनों क्रोमोजोम एक ही सेल में चले जाते और दूसरी सेल जो थी वो खाली की खाली रह जाती राइट आगे बढ़ते हैं हम अब चलिए इस सेल का नाम रखते हैं A और इस सेल का नाम रखते हैं B ये जो A वाली सेल है इसको हम नॉर्मली आगे ले जाएंगे अब इसका मान लेजिए Miosus First के बाद Miosus Second हो गया Miosus Second अब Miosus Second में होता क्या है कि Centromere Break होते हैं और Chromated Smoke करते हैं Towards Opposite Poles इन अपोज़ सेल्स ओके इन टू डॉर्टर सेल्स तो दू डॉर्टर सेल्स इसकी वजह से वजूद में आ गी तो इसका तो बिलकुल नॉर्मल हो गया यह, नॉर्मल गिमीट्स बनाए इसने, राइट, ऐसा ही होना चाहिए था, अब इसमें हम देखेंगे कि इसका भी मियॉसस सेकंड हो गया, लेकिन इसके मियॉसस सेकंड में एक प्राब्लिम हो गई, जिसको हम बोलते हैं, नॉन डिस एक सेल बनी इसमें, और दूसरी सेल भी बनी, लेकिन चाहिए था, एक सेल में एक क्रोमोजोम चला जाए, दूसरी सेल में दूसरा चला जाए, जिस तरह A सेल, A वाली सेल में हुआ था, नॉर्मल ही हुआ था, ऐसा नहीं हुआ, तो ऐसा नहीं होने की वज़ा से, दोनों क् पढ़ा रिवालमस चले गए एक ही सेल में। और ये जो दूसरी सेलिखी वह खाली खाली रह गई। तो, पढ़ा जाए चार सेल इसमें बन गए ये पहली सेल, ये दूसरी सेल, ये तीसरी सेल, ये चौती सेल, अब देखे इन सेल का क्या है, ये बिलकुल नॉर्मल सेल है, क्योंकि नॉर्मल ही इसमें हो गया है, डिस जेंक्शन, ये भी नॉर्मल सेल है, लेकिन ये अबनॉर्मल सेल बन गई, क्यों बन गई अबनॉर्मल स इसलिए हैं, अबनॉर्मल इसलिए हैं, क्योंकि इसमें दो क्रोमोजोम्स हैं, ये अबनॉर्मल इसलिए हैं, क्योंकि इसमें कोई क्रोमोजोम नहीं है, इसमें कोई क्रोमोजोम नहीं है, तो आईसी ही अबनॉर्मल सेल्स, इसमें कोई क्रोमोजोम नहीं है, तो आईसी ही ज़रूर कोई ना कोई सेंड्रों वजूद में आता है। For example, हम नॉर्मल सेल्स को छोड़के, इन दो अबनॉर्मल सेल्स की तरफ आते हैं। For example, ये जो सेल हैं, सेल नंबर थृ। सेल नंबर थृ हैं हमारे पास हैना, one second हम black से ही दिखाएंगे ताकि कोई confusion न हो जाए इसमें दो है अब मान लीजिए ये egg था इसमें ये दो x है ये x एक ये दूसरा x तो होना चाहिए था एक ही x अब ये normal sperm है यहां से ये है y वाली sperm तो जब fertilization हो गई इसकी वज़ा से तो हमारे पास जाएगोर जो बना वो x x y भाई ये normal sperm थी लेकिन ये abnormal egg था तो क्या वजूद में आ गया क्या आपको याद है ये कौन सा syndrome है it is clean filters syndrome राइट चलिए अब दूसरी cell को भी try कर लेते हैं यहां से one second इसी तरह हैं हमारे पास cell number 4 राइट अब cell number 4 को देखे आफ इसमें हैं कुछ नहीं इसमें होना चाहिए था स्पर्म में मान लीजे एक्स वाली स्पर्म थी अब जब इसका फटलाइजेशन हो गया इसके साथ तो एक जीरो वाली कंडिशन एक्स नॉट वाली कंडिशन आ गई तो ये कौन सा हो गया है । ये हो गया turner syndrome .नौ राइं तो हीं सेंद्रोम की वज़ा किया है ये हीं सेंद्रोम की में वज़ा ये ही है कि non-disjunction हो जाता है What is non disjunction it is the failure of chromosomes to disjoin and move to opposite poles during meiosis right hop आपको ये बहुत क्लियर हुआ होगा thank you for watching thank you very much